Hello friends, welcome back to my study secrets channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। आप सभी ने अपने टीचर्स और अपने फ्रेंड्स से मार्क्स तो जान लिए होंगे, लेकिन इस वीडियो में हम ओवरऑल एमपी के कट ऑफ की बात करेंगे। इससे पहले जो मैंने कट ऑफ शेयर किया था वो पंद्रह दिन के एनालिसिस के बेस पर था, लेकिन अब जो मैं कट ऑफ शेयर करने वाली हूँ वो पंद्रह मार्च से तेईस तारीख के बीच के एनालिसिस के बेस पर है, जिसे मैंने काफ़ी एनालिसिस करके, जैसे कुछ टीचर्स से बात करके, कुछ यूट्यूब इंटरव्यू देखकर और कुछ मेरे जानकार जिन्होंने ये एग्ज़ाम दे चुके हैं उनके एक्सपीरियंस के बेस पर शेयर करने वाली हूँ। सो ये कट ऑफ काफ़ी प्रैक्टिकली होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो लेट्स बिगिन। दोस्तों, अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो नौ हज़ार तिहत्तर थी और पटवारी की देखें तो छः हज़ार सात सौ पचपन थी। और एग्ज़ाम डेट है पंद्रह मार्च से छब्बीस अप्रैल तक, यानी कि फोर्टी थ्री डेज तक, जिसमें हॉलीडे आठ दिन तक रहा, यानी अगर देखा जाए तो एग्ज़ाम सिर्फ पैंतीस दिन चली है। और अगर ओवरऑल एमपी में सेंटर देखें तो वो थे अठहत्तर, जिसके लिए फॉर्म फिल किए गए थे बारह लाख उनासी हज़ार। दोस्तों, अगर एग्ज़ाम की देखें तो एक दिन में दो शिफ्ट में हुई है, यानी कि हम अगर पैंतीस दिन में दो शिफ्ट का मल्टीप्लाई करें तो सत्तर पेपर होते हैं। अगर अब तक के एनालिसिस के बेस पर देखा जाए तो मुझे वन फोर्टी मार्क्स जो है वो काफ़ी कॉमन लगा था, इसलिए अगर शिफ्ट वाइज देखा जाए तो एक शिफ्ट में एक स्टूडेंट का वन फोर्टी मान लीजिए, क्योंकि पेपर दो शिफ्ट में थे इसलिए एक दिन में दो स्टूडेंट के वन फोर्टी मार्क्स ले लीजिए। अगर अठहत्तर सेंटर में दो स्टूडेंट पर डे के हिसाब से मल्टीप्लाई करें तो हमें एक सौ छप्पन स्टूडेंट्स मिल जाते हैं वो जिनके एक सौ चालीस मार्क्स हैं। फिर उसमें मल्टीप्लाई करते हैं कितना, पैंतीस दिनों का, जिससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाँच हज़ार चार सौ साठ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके एक सौ चालीस मार्क्स हैं। चलो मान लो कि पाँच हज़ार चार सौ साठ नहीं भी हुए तो लगभग पाँच हज़ार तो कंफर्म है। तो अब बचे एक हज़ार सात सौ पचपन। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की, जो कितना जा सकता है। सो मेल की बात करें तो मेल का जनरल का देखें तो 145 से 150 तक जा सकता है, लेकिन अगर फीमेल का देखें तो फीमेल का हमेशा थोड़ा कम ही जाता है, 140 से 145 तक। फिर ओबीसी मेल का देखें 140 से 145 तक और फीमेल की बात करें तो 135 से 140 तक जा सकता है। फिर ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ देखें तो 135 से 140 तक जा सकता है मेल का, और फीमेल का कट ऑफ देखें तो 130 से 135 तक जा सकता है। फिर एससी कैटेगरी का कट ऑफ देखें तो 130 से 135 तक और फीमेल का देखें तो 125 से 130 तक कट ऑफ जा सकता है। फिर बात करते हैं एसटी की, तो 125 से 130 तक जा सकता है मेल का, और अगर फीमेल का देखें तो 120 से 125 तक जा सकता है। और पीडब्ल्यूडी का मेल का 120 से 125 तक और फीमेल का अगर देखें तो 120 तक जा सकता है। अगर रियल कट ऑफ की बात करें तो प्लस टू या माइनस टू हो सकता है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन की। दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन तो डिपेंड करता है शिफ्ट पर। शिफ्ट पर आए हुए पेपर जिसकी क्वालिटी टफ है या इजी है। अगर दो शिफ्ट में से एक शिफ्ट में इजी और एक शिफ्ट में टफ पेपर आता है तो जिसमें टफ पेपर आया है उनके मार्क्स थोड़े इंक्रीज हो जाएंगे और जिनके इजी होंगे या तो उनके मार्क्स उतने ही रहेंगे या थोड़े कम हो सकते हैं। व्यापम के एग्जाम में तो आप सभी जानते हैं कि नॉर्मलाइजेशन के बाद मार्क्स दो से पाँच के बीच कम या फिर ज़्यादा भी हो जाते हैं। So thank you so much for watching this video. Video अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।